नमस्कार दोस्तों, मैं आशु आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel digital study point में। तो दोस्तों, आज के हम अपने इस लेक्चर में constitution तो दोस्तों polity के पार्ट सेकंड देखेंगे। हमने कल अपलोड किया है पार्ट फर्स्ट। दोस्तों यदि आपने उसमें क्वेश्चंस जो इसमें साठ क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, यदि वह आपने नहीं देखी है तो आप दोस्तों ऊपर आई बटन पर लिंक दी है, वहाँ से भी उसे देख सकते हैं। दोस्तों बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट और दोस्तों पूरी constitution को, पूरे संविधान को, पार्लियामेंट को दोस्तों हमने इस दो लेक्चरों में डिस्कस किया है। दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इसमें भी दोस्तों साठ क्वेश्चंस हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके पहले दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों इसमें हम बता दें कि यदि आपको इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत होती है फ्रेंड्स, या कोई भी क्यूरी है तो आप ऊपर कमेंट बॉक्स में आप इस क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, संघ के आधिकारिक उद्देश्यों और संसद में उपयोग के लिए Hindi के अलावा कौन सी भाषा का उपयोग किया जाता है? दोस्तों मैं बताना कि संघ की आधिकारिक भाषा के लिए Hindi के अलावा कौन सी भाषा का उपयोग किया जाता है। दोस्तों जो हमारी इंडिया की यदि हम नेशनल लैंग्वेज की बात करें, क्या यदि हमारी क्या राष्ट्रीय भाषा है हमारी Hindi? दोस्तों यदि हम बात करें नेशनल लैंग्वेज तो दोस्तों इंडिया की इंडिया की कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। और सेकंड बात करें यदि दोस्तों आर्टिकल नंबर 300, किस नंबर आर्टिकल में 343 में दोस्तों लिखा गया है कि संघ की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में, दोस्तों किस लिपि में? देवनागरी लिपि में। और कौन सी होगी? देवनागरी लिपि में, देवनागरी लिपि में Hindi होगी। और दोस्तों अंग्रेजी की बात करें दोस्तों तो अंग्रेजी का उपयोग केवल आधिकारिक उद्देश्यों जैसे कि संसदीय कार्यवाही, दोस्तों कौन सी संसदीय कार्यवाही, न्यायपालिका, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच यदि संचार करना है दोस्तों कम्युनिकेशन के लिए, तो इनके लिए दोस्तों किसका यूज़ किया जाएगा? अंग्रेजी। तो दोस्तों इसका सी आंसर होगा कि यदि संघ के आधिकारिक उद्देश्यों और संसद में उपयोग के लिए Hindi के अलावा कौन सी भाषा का उपयोग किया जा सकता है, तो अंग्रेजी का, इसलिए इसका सी सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, question number second है, आधिकारिक भाषा की समिति में कितने सदस्य हैं? दोस्तों जो आधिकारिक भाषा की जो समिति हुई है होती है उसमें कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों इसमें यदि हम बात करें कुल सदस्यों की संख्या, तो दोस्तों इसमें कुल सदस्यों की संख्या तीस होती है। और दोस्तों इसमें तीस में से दोस्तों दो प्रकार से होती है, बीस loksabha से सदस्य चुने जाते हैं और दस दोस्तों किससे? rajyasabha से। और दोस्तों जो क्रमशः loksabha और rajyasabha के सदस्यों द्वारा आनुपातिक पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा दोस्तों निर्वाचित होते हैं, दो टू रेस टू वन। दोस्तों इसका आंसर की बात करें दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? सी इसका सही आंसर होगा, अर्थात थर्ड। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आधिकारिक भाषा की समिति में loksabha से कितने सदस्य नियुक्त किए जाते हैं? दोस्तों तो loksabha से बीस अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। फोर्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन भारत के किसी विशेष हिस्से पर राष्ट्रीय आपातकाल लगाने के लिए राष्ट्रपति को सुसज्जित करता है? दोस्तों मैं बताना है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा दोस्तों किसी विशेष हिस्से पर, दोस्तों यदि किसी विशेष हिस्से पर राष्ट्रीय आपातकाल लगाने के लिए दोस्तों संशोधन के लिए यदि सुसज्जित करता है तो दोस्तों बयालीस इसका सही आंसर होगा, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों यदि हम आर्टिकल नंबर अड़तीसवीं की बात करें तो दोस्तों अड़तीसवां जो आपने संशोधन है उसके द्वारा दोस्तों अड़तीसवां संविधान संशोधन अधिनियम दोस्तों कब आया था और 1975 में आया था। इसके द्वारा दोस्तों आपातकाल लगा लागू होने के बाद भी विभिन्न परिस्थितियों में राष्ट्रीय आपातकाल लगाने का अधिकार दोस्तों राष्ट्रपति को होता है। और यदि हम आर्टिकल नंबर बयालीस की बात करें दोस्तों तो ये कब आया था? यह आर्टिकल नंबर बयालीस दोस्तों 1976 में आया था। और इस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल में संशोधन या बदलने का अधिकार राष्ट्रपति को होता है। जैसे कोई भी यदि राष्ट्रीय आपातकाल घोषित हो चुका है और यदि उसमें संशोधन करना है तो किस आर्टिकल के द्वारा दोस्तों, इस वाले 42 constitution अमेंडमेंट एक्ट। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बात, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने के लिए संविधान में सशस्त्र विद्रोह शब्द का कब जोड़ा गया था? दोस्तों यदि हम बात करें राष्ट्रीय आपातकाल जो किसके द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल आर्टिकल नंबर तीन सौ बावन के द्वारा जो घोषित किया जाता है, इसके द्वारा संविधान में सशस्त्र विद्रोह शब्द कब जोड़ा गया था? तो दोस्तों चवालीसवें संशोधन, जो चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ, कौन सा दोस्तों, चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ जो बहत्तर में हुआ था, द्वारा आंतरिक अशांति को हटाकर दोस्तों, आंत किस शब्द को हटाया गया था? आंतरिक अशांति को हटाकर उसके स्थान पर दोस्तों सशस्त्र विद्रोह शब्द को जोड़ दिया गया था। तो किस आंसर क्या होगा दोस्तों इसका? ये इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, question number six है, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार स्वतः से समाप्त नहीं होता है? दोस्तों हमें बताना है कि कौन सा मौलिक अधिकार स्वतः ही समाप्त नहीं होता है यदि राष्ट्रीय आपातकाल लगा लागू है तब भी। दोस्तों राष्ट्रीय आपातकाल राष्ट्रपति के द्वारा घोषित किया जाता है। यदि राष्ट्रीय आपातकाल लागू है तो आर्टिकल नंबर दोस्तों 20 और 21 ये दोनों ही निष्कासित नहीं किए जाते हैं। दोस्तों यदि हम आर्टिकल नंबर 20 की बात करें तो यह मुख्य रूप से दोस्तों किसके लिए है? तो यह दोस्तों मुख्य रूप से अपराधों के लिए दोष सिद्ध के मामलों में दोस्तों विरोध अधिकारी की सुरक्षा से संबंधित है। दोस्तों जैसे कि यदि कोई अपराध है, अपराधी है दोस्तों, यदि उसके दोष सिद्धि के मामले में दोस्तों यदि विशेष अधिकार है तो उनका उनको जो विशेष अधिकार दिए जाएंगे अपराधियों को दोस्तों उसके संबंधित में आर्टिकल नंबर 20 है। जब किसी व्यक्ति या निगम पर अपराध लागू लगाया जाता है दोस्तों, अपराध यदि लागू आरोप मतलब लगाया जाता है तो अनुच्छेद नंबर 20 के प्रावधान उनके अधिकारों की रक्षा करता है। और यदि हम आर्टिकल नंबर 21 की बात करें तो दोस्तों आर्टिकल नंबर 21 में क्या है, प्रत्येक नागरिक को प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है, इससे अर्थात क्या है दोस्तों, जीवन जीने का अधिकार, राइट टू लाइफ। दोस्तों आर्टिकल नंबर 21 में राइट टू लाइफ है, यदि जीवन जीने का अधिकार है इसका अर्थात। दोस्तों इन दोनों को आर्टिकल नंबर 20 और 21 को आपातकाल के समय में भी इनको निष्कासित नहीं किया जाता है, अर्थात इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर डी सही होगा, अर्थात बोथ बी एंड सी।
तो आगे बढ़ते हैं question number seven. Question number seventh है, भारत में राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार लागू किया गया है? दोस्तों भारत में यदि हम बात करें कि राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार लागू किया गया है, तो दोस्तों भारत में अब तक केवल तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया गया है। दोस्तों राष्ट्रीय आपातकाल और कब कब लागू किया गया है, तो दोस्तों इनकी आपको डेट याद हो अथवा ना, दोस्तों इनके सन याद कर लेना है। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को दोस्तों पहला राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था। दूस-, दूसरा दोस्तों तीन दिसंबर को लास्ट तीन दिसंबर और कब दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर को दूसरा, और तीसरा दोस्तों ये, और तीसरा दोस्तों अपने आंतरिक मामलों के द्वारा दोस्तों अपने देश में आंतरिक अशांति के चलते तीसरा घोषित किया गया था। कब घोषित किया गया दोस्तों? इंदिरा गांधी के समय में 25 जून को, 25 जून को। और कब दोस्तों? 1975 में तीसरा राष्ट्रीय आपातकाल, आपातकाल घोषित किया गया था। दोस्तों ये दोनों युद्ध के चलते राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किए गए थे, परंतु यह आंतरिक अशांति के कारण घोषित किया गया था। तो इस प्रकार इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? बी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं question number eighth. Question number eighth है, निम्नलिखित में से कौन सा आपातकाल का पर्याय है? दोस्तों हमें बताना कि आपातकाल का पर्याय कौन सा है। दोस्तों आपातकाल के पर्याय से मतलब सिनोनिम दोस्तों आपातकाल के क्या क्या बोलते हैं दोस्तों? राष्ट्रपति शासन भी कहा जाता है उसे, राज्य आपातकाल भी कहा जाता है और संवैधानिक आपातकालीन भी वही है। तो इसका आंसर दोस्तों डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में पूछा गया है, बानवेवां संविधान संशोधन द्वारा कौन सी भाषा को आठवीं अनुसूची में नहीं जोड़ा गया? दोस्तों बानवें संविधान संशोधन की बात करें तो यह कब आया था दोस्तों? जो बानवेवां संविधान संशोधन है यह कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे में। दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे बानवे, माफ करिए उन्नीस सौ तिरानवे नहीं दोस्तों दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन में बानवेवां संविधान संशोधन हुआ था और उसके अनुसार दोस्तों चार भाषाओं को जोड़ा गया था हमारे संविधान में। दोस्तों चार कौन कौन सी थी दोस्तों? बोडो, डोंगरी, संथाली, मैथिली। दोस्तों आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, एम महेंद्र सिंह दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला दोस्तों, अर्थात मैथिली, संथाली, डोंगरी और दोस्तों बोडो, महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला दोस्तों ऐसे आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दसवां है, भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची पंचायतियों की दोस्तों पंचायतों की शक्तियों, अधिकार और जिम्मेदारों को निर्देशित करती है? दोस्तों हमें बताना है कि पंचायती राज के बारे में दोस्तों किस अनुसूची में दिया गया है, तो दोस्तों इसका आंसर डी सही होगा, अर्थात ग्यारहवीं अनुसूची। दोस्तों ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुसूची जोड़ी गई थी और पहले इसके पहले कितनी थी? दस अनुसूचियां जो हो चुकी थी। जब संविधान बना था तब कितनी थी? आठ थी दोस्तों। और इसके बाद चौहत्तरवीं अनुसूची में क्या जोड़ा गया था दोस्तों? तिहत्तरवीं और चौहत्तरवीं दोनों अनुसूचियों को कब जोड़ा गया था? और उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ा गया था। और चौहत्तरवीं में क्या है दोस्तों? नगर पंचायत के बारे में, नगर पालिकाओं के बारे में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन किया गया था। दोस्तों भारतीय संविधान में पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन किया गया था और उन्नीस सौ इक्यावन के प्रथम संशोधन के अनुसार संपत्ति के अधिकार के बारे में दोस्तों अनुच्छेद नंबर अनुच्छेद जो अनुसूचियां हैं उन उसकी नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। ये आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारहवां है, वह कौन सा संविधान संशोधन था जिसमें मतदान करने की आयु को 21 से घटाकर 18 कर दी गई थी? दोस्तों इस 21 से पहले दोस्तों 21 आयु थी मतदान करने की, उसके बाद 18 कर दी गई थी। किस संविधान संशोधन के द्वारा? इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। Next question, question number next है, rajyasabha में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को नामित कर सकता है? दोस्तों rajyasabha में राष्ट्रपति के द्वारा जो मनोनीत किए जा सकते हैं वे 12 सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है। क्योंकि दोस्तों हम rajyasabha की बात करें तो rajyasabha में कुल सदस्यों की संख्या 245 होती है, जिसमें से 233 दोस्तों इलेक्ट किए जाते हैं और प्लस 12 राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। इस 233 में से भी दोस्तों 200 जो 25 हैं वह राज्यों के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं और जो बाकी के जो बचे दोस्तों 8 हैं वह यूनियन टेरिटरी अर्थात केंद्र शासित प्रदेशों के द्वारा चुने जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदहवा है, दोहरे खतरे से बचाव का सिद्धांत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? दोस्तों हमें बताना है प्रोटेक्शन फ्रॉम डबल जियोपार्डी है जो दोस्तों यह किस संविधान संशोधन से मिलता है? दोस्तों इसका आंसर है बी सही, अर्थात आर्टिकल नंबर 20 के अनुसार दोहरे खतरे से बचाव का सिद्धांत भारतीय संविधान में मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, question number next है, loksabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों बस में बताना है कि loksabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, अर्थात loksabha के जो स्पीकर थे दोस्तों वह पहले थे जीवी मावलंकर। दोस्तों इसका फुल फॉर्म भी आपको याद कर लेना है, जीवी, क्योंकि इनका पूछ लिया जाता है जीवी अर्थात गणेश वासुदेव मावलंकर पहले loksabha के स्पीकर थे। दोस्तों अभी कौन है? तो अभी दोस्तों प्रेजेंट में ओम बिरला है, कोटा उनका विधानसभा क्षेत्र है। और दोस्तों यदि हम बात करें कि rajyasabha के प्रथम उप उपसभापति कौन थे, तो दोस्तों rajyasabha के जो प्रथम उपसभापति वह कौन थे? राधाकृष्णन थे, एस राधाकृष्णन थे दोस्तों, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। आगे बढ़ते हैं, next question, question number next है, भारतीय स्थानीय स्वशासन व्यवस्था से कौन सा संविधान संशोधन संबंधित है? दोस्तों भारतीय स्थानीय स्वशासन जो है इससे दोस्तों कौन सा संविधान संशोधन? चौहत्तरवा, क्योंकि दोस्तों तिहत्तरवें में क्या था अभी बताया था पंचायती राज से था, और चौहत्तरवा क्या है दोस्तों नगरीय स्थानीय स्वशासन व्यवस्था से संबंधित है, नगर पालिकाओं से। और दोस्तों यह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में। क्वेश्चन नंबर अगला है दोस्तों नेक्स्ट है, प्राचीन काल में निधि, परिधान और अधिवास क्या थे? दोस्तों प्राचीन काल में निजी और काल में दोस्तों परिधान और अधिवास ये आर्यों द्वारा पहचाने जाने वाले विभिन्न प्रकार के वस्त्र थे। आगे बढ़ते हैं question number next, question number next है, किस एक आंदोलन का नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया? दोस्तों इसमें से बताना है किस आंदोलन का नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था। दोस्तों क्विट इंडिया मूवमेंट जो भारत छोड़ो आंदोलन दोस्तों 8 अगस्त 1942 को हुआ था, इसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया था। दोस्तों जो असहयोग आंदोलन है दोस्तों, इसका, इसकी नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट दोस्तों इसकी जो है वह कब हुआ था? यह 1920 में हुआ था। इसमें भी महात्मा गांधी थे और सभी ने अविज्ञा आंदोलन दोस्तों 1930 में हुआ था, इसमें भी महात्मा गांधी ने दे दिया। तो लेकिन दोस्तों जो इंडिजीनियस मूवमेंट है, जो स्वदेशी आंदोलन है, यह हुआ था दोस्तों 1905 में और 1905 के समय में दोस्तों महात्मा गांधी हमारे देश में नहीं थे और इसलिए दोस्तों इंडिजीनियस जो मूवमेंट है इसमें भारत, इसमें महात्मा गांधी ने नेतृत्व नहीं किया था, अर्थात इसका सही आंसर सी सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीसवा है, प्रथम केंद्रीय विधानसभा की स्थापना कब की गई थी? दोस्तों जो प्रथम केंद्रीय विधानसभा की स्थापना है वह कब 1921 में की गई थी, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं next question, question number next है, केंद्रीय सतर्कता आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? दोस्तों जो केंद्रीय सतर्कता आयोग है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, इसके दोस्तों कार्यकाल का जो होता है वह चार साल का इनका कार्यकाल होता है। और दोस्तों जो सी वी सी है अभी हमारे प्रेजेंट में अभी के हैं, कौन है? के वी कामत सा, के वी कामत जी हमारे अभी सी वी हैं दोस्तों। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का शिशु लिंगानुपात कितना था? दोस्तों जो 2011 के अनुसार है भारत का जो शिशु लिंगानुपात था दोस्तों वह 1919 था, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं next question, question number next है, प्रथम दोस्तों जो प्रथम भारत रत्न पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे प्रदान नहीं किया गया था? दोस्तों जो प्रथम भारत रत्न पुरस्कार है वह उन्नीस सौ चौवन में पुरस्कार वितरित किए गए थे और यह भारत में तीन लोगों को दिया गया था प्रथम बार। दोस्तों इसमें ए सही मतलब ए सर्वपल्ली राधाकृष्ण को दिया गया था और दोस्तों सी वी रमन को दिया गया था और राजगोपालाचारी को दिया था, परंतु जो गोवल जो गोविंद बल्लभ पंत है दोस्तों इनको नहीं दिया गया था, अर्थात इसका सही आंसर सी होगा, गोविंद बल्लभ पंत को नहीं दिया गया था क्योंकि। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां है, भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस वर्ष स्थानांतरित की गई? दोस्तों जो पहले कलकत्ता हुआ करती थी हमारी राजधानी, फिर उसके बाद दिल्ली कर दी गई, वह किस किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों यह 1911 में की गई थी। और दोस्तों यदि पूछा जाए कि किस संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी दोस्तों, तो 69 जो संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा 1911 में, 1911 से 1911 में कलकत्ता से दिल्ली हस्तांतरित कर दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीसवां है, कैबिनेट प्रणाली और सामूहिक उत्तरदायित्व में किसका योगदान है? दोस्तों जो कैबिनेट प्रणाली है और सामूहिक उत्तरदायित्व में दोस्तों किसका मतलब किस के मतलब किस देश से लिया गया है दोस्तों ये? तो यह लिया गया है दोस्तों आयरलैंड से, अर्थात इसका ए आंसर सही होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, संविधान सभा की प्रथम बैठक की आदि जो अध्यक्षता है वह किसने की थी? दोस्तों संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता कब हुई थी? तो दोस्तों इसकी शुरुआत दोस्तों कब, प्रथम जो बैठक हुई थी वह 9 दिसंबर को दोस्तों कब हुई थी? 9 दिसंबर को 1946 में पहली बैठक हुई थी संविधान सभा की। और दोस्तों यह कहाँ हुई थी? तो नई दिल्ली के काउंसिल चैम्बर भवन में हुई थी। और इसकी अध्यक्षता दोस्तों सबसे बुजुर्ग थे क्योंकि उस टाइम पे सच्चिदानंद सिन्हा, तो दोस्तों उनको अस्थायी रूप से अध्यक्ष चुना गया था। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? बी सही इसका आंसर होगा था, सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी रूप से अध्यक्ष प्रथम बैठक का चुना गया था। और दोस्तों इसके बाद दो दिन बाद ही दोस्तों 11 दिसंबर दोस्तों कब, उसके बाद दोस्तों दो दिन बाद 11 दिसंबर को 1946 में ही राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया था। ये आगे बढ़ते हैं और फिर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति भी रहे हमारे। क्वेश्चन नंबर तैंतीसवां है, सामाजिक न्याय की अवधारणा को संविधान में कहाँ व्यक्त किया गया है? व्यक्त किया गया है दोस्तों जो सामाजिक न्याय की अवधारणा है उसमें संविधान को उद्देशिका में अर्थात प्रेम्बल में व्यक्त किया गया है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। तो आगे बढ़ते हैं next question. Question number next है, rajyasabha में सीटों का आवंटन निम्नलिखित में से किस अनुसूची के अंतर्गत किया गया? दोस्तों rajyasabha में जो सीटों का आवंटन है वह अनुसूची फोर्थ में, अर्थात ये इसका सही आंसर होगा। अनुसूची नंबर चार में rajyasabha की सीटों का आवंटन किया गया है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों यदि अनुसूची हम पांचवी की बात करें तो इसमें अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के जो क्षेत्रों का, क्षेत्रों के बारे में दोस्तों बताया गया है। अनुसूची और जो नौवीं है दोस्तों, अनुसूची नौ में दोस्तों संपत्ति के अधिकार के बारे में और अनुसूची ग्यारहवीं में पंचायती राजों के बारे में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीसवां है, शिक्षा को किस सूची में शामिल किया गया है? दोस्तों शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। शिक्षा का जो अधिकार है वह समवर्ती सूची में है, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों जो शिक्षा का अधिकार है, विधायक दोस्तों छियासीवें संविधान संशोधन को दोस्तों किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था शिक्षा का अधिकार? तो छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। और इसमें दोस्तों कानून, कानूनी रूप से दोस्तों ऐसी है कि जिसमें 6 से 14 साल के प्रत्येक बच्चे को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करना है, कि 6 से यदि 14 साल का बच्चा है तो उसे अनिवार्य रूप से शिक्षा प्राप्त करना है और उसकी निःशुल्क प्राप्त करना है दोस्तों। और यदि दोस्तों और बात करें कि यह कब हुआ था, तो 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन के जरिए दोस्तों शिक्षा को मौलिक अधिकार भी बनाया गया था कि यह मौलिक अधिकार में, और कब हुआ था तो 2002 में, कब 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था। और बात करें दोस्तों संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, तो दोस्तों यह तीनों सूची किस अनुसूची में है दोस्तों? तो यह किस अनुसूची में? सातवीं अनुसूची में है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं next question. Question number next है, संसद में शामिल है। दोस्तों संसद किन से मिलकर बनी होती है? तो दोस्तों इसका हमने पिछली वीडियो में अपनी जो अपनी पुरानी पहली वीडियो दोस्तों इसका पार्ट फर्स्ट है, उसमें हमने डिटेल में डिस्कशन किया है दोस्तों। president, loksabha, rajyasabha तीनों के बारे में फुल डिटेल से बताया है। दोस्तों यदि आपने वह वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पर लिंक दी है, आप वहाँ से भी उसे देख सकते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching. दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यदि हम इसकी बात करें कि संसद में शामिल है तो दोस्तों president, loksabha और rajyasabha तीनों से मिलकर दोस्तों संसद बनी हुई होती है, अर्थात ए इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद को संविधान के निर्माता के ने दोस्तों इसमें हमने से पूछा गया है कि किस अनुच्छेद को संविधान के निर्माता ने संविधान की आत्मा कहा। दोस्तों तो इसका आंसर डी सही होगा। आर्टिकल नंबर बत्तीस के द्वारा दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट में रिट जारी की जाती हैं उसको संविधान का संविधान की आत्मा कहा भीमराव अंबेडकर जी ने। आगे बढ़ते हैं next question, question number next है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने की प्रक्रिया कहाँ से संविधान से ली गई? दोस्तों जो भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने की प्रक्रिया है वह यूएसए के संविधान से लिया गया, अर्थात ए इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों next question, question number next है, विधान परिषद की सदस्यता प्राप्त करने के लिए न्यूनतम आयु है। दोस्तों विधान परिषद दोस्तों हमारे यहाँ पर जैसे विधानसभा और विधान परिषद दो प्रकार से होती है दोस्तों, कहीं पर यूनिकैमरल और कहीं बाई कैमरल होता है। इस प्रकार से जैसे हमारे मध्य प्रदेश की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर यूनिकैमरल है क्योंकि विधानसभा बस है, विधान परिषद नहीं है। और यदि उत्तर प्रदेश की बात करें तो दोस्तों वहाँ पर बाई कैमरल है। यहाँ पर उत्तर मध्य प्रदेश में दोस्तों क्या क्या है दोस्तों, विधान परिषद भी है और विधानसभा भी है। दोस्तों इसी प्रकार यदि हम बात करें कि और दोस्तों विधान जो परिषद होती है वह किसके इक्विवेलेंट होती है, तो यह rajyasabha के इक्विवेलेंट होती है। और जो विधानसभा होती है वह loksabha के इक्विवेलेंट होती है। तो यदि हमसे यहाँ पर पूछा है विधानसभा के सदस्यों को प्राप्त करने की दोस्तों न्यूनतम आयु, तो विधानसभा के न्यूनतम जो तो विधान परिषद का पूछा है तो विधान परिषद किसके इक्विवेलेंट है दोस्तों, rajyasabha के। तो rajyasabha में कितनी एज रहती है, तीस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीस। यदि यहाँ पर विधान परिषद पूछा होता दोस्तों, विधानसभा पूछा होता तो विधानसभा का दोस्तों loksabha से रिलेट करेगा और loksabha की दोस्तों पच्चीस होती है तो विधानसभा की भी पच्चीस आयु न्यूनतम आयु होगी। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं next question, question number next है, भारत में राज्यों के राज्यपाल के लिए कम से कम आयु क्या है? दोस्तों भारत में राज्यों के राज्यपाल के लिए कम से कम आयु दोस्तों कितनी होनी चाहिए, पैंतीस वर्ष की होनी चाहिए, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों पैंतीस वर्ष राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और इनके लिए भी पैंतीस वर्ष की आयु न्यूनतम होनी ही चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर साधारण विधेयक विधानसभा से होने के बाद विधान परिषद में जाता है तो परिषद उस विधेयक को कितनी बार कितने दिन तक रोक सकता है? दोस्तों यदि कोई साधारण बिल है दोस्तों, ऑर्डिने ऑर्डिनरी बिल है दोस्तों, यदि वह पास करता है और स्टेट असेंबली दोस्तों जो विधानसभा है उसके होने उससे सभा मतलब यदि कोई असाधारण दोस्तों यदि बिल है वह विधानसभा से यदि पास कर दिया जाता है और वह विधानसभा से पास करके विधान परिषद में भेज दिया जाता है और तो विधानसभा के पास कितने दिन तक दोस्तों यह रोक सकता है? तो दोस्तों यह मैक्सिमम चार महीने तक रोक सकता है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों यदि चार महीने के बाद विधान परिषद ने इस बिल को यदि पास नहीं किया तो दोस्तों विधान परिषद जो विधानसभा है दोस्तों वह इसको बिल को पास मान सकती है। आगे बढ़ते हैं next question. Question number next है, उपराष्ट्रपति डैश होता है। दोस्तों हमें पता है कि उपराष्ट्रपति क्या होता है, क्या loksabha का सदस्य होता है, rajyasabha का सदस्य होता है, कि किसी भी सदन का सदस्य होता है या किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। दोस्तों जो उपराष्ट्रपति होता है वह किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं next question. Question number next है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर में संदर्भित है। दोस्तों हमें यहाँ पर बताना है कि चौहत्तरवें और पचहत्तरवें संविधान के अनुच्छेद में क्या है। तो दोस्तों चौहत्तरवें और पचहत्तरवें में मंत्रिपरिषद से रिलेटेड है, अर्थात काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है। हमारे देश में काउंटर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होने चाहिए। दोस्तों यह अनुच्छेद नंबर चौहत्तर और पचहत्तर में दिया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चवालीसवां है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को संसद में किसी सलाह या परामर्श के लिए आमंत्रित किया जाता है? दोस्तों हमारे जो महान्यायवादी होते हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, उनके लिए दोस्तों व्यक्ति को संसद में किसी सलाह या परामर्श के लिए आमंत्रित किया जाता है। और दोस्तों महान्यायवादी की बात करें तो आर्टिकल नंबर छिहत्तर में महान्यायवादी के बारे में दिया गया है। महान्यायवादी दोस्तों कौन होते हैं? ये सर्वोच्च विधि अधिकारी होते हैं हमारे देश के। यदि सरकार पर कोई भी दोस्तों जैसे केस लड़ना है तो यह सर्वोच्च वकील कहे जाते हैं, तो यही ही लड़ेंगे। दोस्तों इनके लिए राइट होता है कि यह संसद में बैठ सकते हैं, परंतु दोस्तों सदस्य नहीं होते हैं, परंतु loksabha rajyasabha दोनों संसद में बैठ सकते हैं, सलाह दे सकते हैं संसद सांसदों को दोस्तों, सरकार को। तो ये आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा संसद का सदस्य नहीं है लेकिन उसे संसद में बोलने तथा उसकी कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार प्राप्त है? दोस्तों इसका आंसर वही होगा, भारत का महान्यायवादी ए अभी हमने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीसवां है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके द्वारा मुख्य लेखाकार और लेखा परीक्षक के रूप में काम करते हैं? दोस्तों हमसे इसमें पूछा गया है जो कॉम्पिटिटर एंड ऑडिटर जनरल हैं दोस्तों, अर्थात कैग जो होते हैं वह किसके मुख्य लेखाकार और लोक परीक्षक के बारे में काम करते हैं। दोस्तों इसका आंसर क्या होगा आप बताइए। दोस्तों इसका राज्य सरकार होगा, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों जो कैग है इसके बारे में हमने अपनी पिछली वीडियो में, अर्थात जो इसका पार्ट फर्स्ट है दोस्तों, इसमें हमने पूरी डिटेल में बताया है कि कैग कैसे काम करता है, किस आर्टिकल में होता है, आपने वह आप वहाँ देख सकते हैं उसे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सैंतालीसवां है, भारतीय संसद का जनता द्वारा निर्वाचित सदन निम्न में से कौन सा है? दोस्तों जनता के द्वारा कौन सा सदन निर्वाचित किया जाता है? जनता के द्वारा loksabha निर्वाचित किया जाता है, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों loksabha की बात करें तो इसमें कितनी होती है कुल सीटों की संख्या? तो दोस्तों इसमें कुल सीटों की संख्या 545 होती है, जिनमें से पाँच सौ दोस्तों पाँच सौ बावन कुल सीट होती हैं दोस्तों, परंतु अभी प्रेजेंट में 530 पर चयन होते हैं, अर्थात जो चुनाव होते हैं 545 पर होते हैं। और यदि हम पाँच सौ बावन को बांटें दोस्तों तो 530 राज्यों के द्वारा, 20 केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा और दो राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अड़तालीसवां है, लोकसभा का सचिव जो कि अपने विभाग का मुख्य होता है वह है। दोस्तों लोकसभा का जो सचिव होता है वह अपने विभाग का मुख्य होता है, वह क्या है दोस्तों? अपॉइंट, वह किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? तो दोस्तों लोकसभा के द्वारा, लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा लोकसभा का जो सचिव होता है वह नियुक्त किया जाता है, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उनचासवां है, सरकार द्वारा प्रस्ताव मांग की राशि का दोस्तों करके एक रुपये करके संबंधी प्रस्ताव को क्या कहते हैं? दोस्तों इसको नीतिगत कटौती प्रस्ताव कहते हैं। दोस्तों एक इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, आप बस इसे पढ़ लीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पचासवां, संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। दोस्तों संसद की जो लोक लेखा समिति है दोस्तों, पब्लिक अकाउंट कमेटी, उसका जो अध्यक्ष है वह किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर आपको president नहीं लगाना है, क्योंकि आप देखते हैं कि जब भी नियुक्ति के बारे में आते हैं तो आप president लगा देते हैं डायरेक्ट, परंतु दोस्तों यह स्पीकर ऑफ लोकसभा अर्थात लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा लोक लेखा समिति का अध्यक्ष चुना जाता है। और दोस्तों लोक लेखा समिति का अध्यक्ष हमेशा अपोजिशन पार्टी का मेंबर होता है, अपोजिशन पार्टी का मेंबर। और दोस्तों अभी अभी प्रेजेंट में बात करें कि अभी प्रेजेंट में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन है, तो अधीर रंजन चौधरी जी लोकसभा के अध्यक्ष हैं, लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावनवा है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है? दोस्तों प्राकलन समिति जो होती है एस्टीमेट कमेटी, उसकी जुड़वा बहन को दोस्तों किसको कहा जाता है? पब्लिक अकाउंट कमेटी को कहा जाता है। पब्लिक अकाउंट कमेटी दोस्तों अर्थात जो लोक लेखा समिति है उसको। और दोस्तों यदि हम बात करें कि पब्लिक लोक लेखा समिति में सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है, तो दोस्तों इसमें जो सदस्यों की कुल संख्या होती है वह बाईस होती है। पंद्रह दोस्तों, पंद्रह rajyasabha से, पंद्रह लोकसभा से और प्लस सात rajyasabha से चुने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, next question, question number next है, कुल मिलाकर राजस्थान देश संसदीय rajyasabha के दोस्तों हमसे पूछा गया कि rajyasabha में राज, rajyasabha में राज, राजस्थान से rajyasabha में दोस्तों सीटों की संख्या कितनी है, तो दोस्तों इसमें दस आंसर होगा, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। दस जो दस राज्य राजस्थान में rajyasabha की सीटें दोस्तों दस हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन वह निम्नलिखित में से कौन सा कथन राज्यपाल के बारे में सही नहीं है? दोस्तों मैं राज्यपाल के बारे में कथन बताना है कि कौन सा सही नहीं है। दोस्तों पहला कथन दिया गया है, एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। हाँ दोस्तों बिल्कुल नियुक्त किया जा सकता है, अर्थात पहला कथन हमारा बिल्कुल सही है, क्योंकि पर्सन को दोस्तों अपॉइंट किया जा सकता है किसके द्वारा, और राष्ट्रपति के द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों में। दोस्तों सेकंड जो स्टेटमेंट है हमारा, government can be transferred from one state to another during their tenure. दोस्तों क्या किसी राज्यपाल को अपने कार्यकाल के दौरान दूसरे राज्य का दोस्तों उसमें तबादला कर सकता है? दोस्तों हाँ बिल्कुल कर सकता है, वह तबादला भी कर सकता है। सेकंड भी बिल्कुल सही है। दोस्तों थर्ड, राज्यों के राज्यपाल को राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त करते हैं। हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति के द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं राज्यपाल, तो इसका आंसर अर्थात थर्ड भी बिल्कुल सही है। दोस्तों फोर्थ पूछा गया है, फोर्थ क्या है स्टेटमेंट, राज्यपाल बनने के लिए कम से कम तीस वर्ष की आयु होनी चाहिए। नहीं दोस्तों, जो राज्यपाल होते हैं वह राष्ट्रपति के इक्विवेलेंट होते हैं, अर्थात जो जैसे केंद्र में राष्ट्रपति का शासन चलता है वैसे ही राज्य में दोस्तों राज्यपाल के लिए महत्व दिया जाता है, अर्थात इसकी भी दोस्तों पैंतीस वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए। तो डी इसका सही आंसर होगा, अर्थात डी इसका जो सही नहीं पूछा है हमसे तो डी सही आंसर होगा कि डी सही आंसर नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, question number next है, भारत के निर्वाचन आयोग से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? दोस्तों निर्वाचन आयोग से संबंधित अधिकार बताना है, तो दोस्तों इसका आर्टिकल नंबर 324 में निर्वाचन आयोग के बारे में दिया गया है। दोस्तों अभी हम निर्वाचन आयोग की बात करें कि चुनाव आयुक्त कौन है, तो सुनील अरोरा हमारे अभी सुनील अरोरा अभी हमारे निर्वाचन आयुक्त हैं, और इसका आंसर बात करें तो बीस का सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपनवा है, निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर राज्यपाल राष्ट्रपति को सिफारिश कर सकते हैं? दोस्तों इसका आंसर बताना है कि किन किन मुद्दे पर राज्यपाल जो है वह राष्ट्रपति को सिफारिश कर सकते हैं। क्या वह मंत्रिपरिषद की बर्खास्तता अर्थात जो दोस्तों dismissal of council of minister है उसके लिए हाँ दोस्तों कर सकते हैं, पहला बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का निलंबन कर सकते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते दोस्तों। उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश होते हैं उनका निलंबन के लिए दोस्तों इम्पीचमेंट प्रोसेस यूज़ की जाती है, तो इसमें राज्यपाल नहीं कर सकते हैं। अर्थात सेकंड यह पहला क्या है दोस्तों, पहला स्टेटमेंट हमारा सही है, सेकंड गलत है। थर्ड दोस्तों क्या दिया गया कि राज्य जो विधानसभा है दोस्तों का विघटन कर सकते हैं क्या राज्यपाल? हाँ दोस्तों कर सकते हैं, थर्ड भी बिल्कुल सही है। दोस्तों declaration of failure of constitutional, राज्य में संवैधानिक तंत्र के विफल होने की घोषणा, हाँ घोषणा कर सकते हैं दोस्तों राज्यपाल। तो इस अर्थात कौन कौन से सही हो गए दोस्तों, पहला सही है, थर्ड सही है और फोर्थ सही है, अर्थात इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो दोस्तों प्लीज़ इसे लाइक करिए, दोस्तों फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों कम से कम इसमें दोस्तों पंद्रह लाइक की दोस्तों हम डिमांड करते हैं कि यदि हम पंद्रह लाइक क्या हम कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो पंद्रह लाइक का टारगेट देते हैं इस वीडियो के लिए। दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, loksabha में जनसंख्या के आधार पर सीटों की वृद्धि किस संविधान संशोधन के द्वारा 2026 तक दोस्तों बढ़ाई गई है? हमसे इसमें पूछा गया है कि loksabha में जनसंख्या दोस्तों जनसंख्या के आधार पर जो loksabha में सीटों की राज्यों की सीटों की जो संख्या निर्धारित है दोस्तों वह किस संविधान संशोधन के द्वारा 2026 तक बढ़ाई गई है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा चौरासीवा, जो चौरासीवा संविधान संशोधन है अर्थात सी इसका सही आंसर होगा, चौरासीवा संविधान संशोधन दोस्तों। और यह कब हुआ था?
तो दोस्तों चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 के अनुसार यह निर्धारित किया गया था कि 2001 के अनुसार loksabha में जनसंख्या के आधार पर सीटों की वृद्धि की जाती है। और दोस्तों कब तक के लिए की गई है? या 2026 तक के लिए की गई है। तो आगे बढ़ते हैं next question, question number next संतावनवा है, शिक्षा के अधिकार से संबंधित कौन सा संशोधन है? दोस्तों जो शिक्षा का अधिकार है यह छियासीवें संविधान संशोधन से संबंधित है। हमने अभी इसी वीडियो में बताया कि दोस्तों यह कब हुआ था, 2000 किस में हुआ था, सन में 2002 में हुआ था। और दोस्तों यह किसमें कितने कितने एज के लिए है दोस्तों, फ्री और अनिवार्य है दोस्तों, तो छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? ए इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अंठावनवा है, किस अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रक में संबंधित प्रावधान है? दोस्तों हमसे बताना है कि किस अनुसूची में दोस्तों जो हमसे पूछा गया है जो शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट एरिया है दोस्तों उनके लिए एडमिनिस्ट्रेटर एंड कंट्रोल के लिए दोस्तों किस में प्रोविजंस हैं, किस शेड्यूल में, तो दोस्तों इसका आंसर फिफ्थ होगा, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा दोस्तों, क्योंकि पांचवी अनुसूची में दिया गया है। चौथी में राज्य के जो rajyasabha के बारे में दिया गया है उसमें सीटों की संख्या दोस्तों। छठवीं अनुसूची में क्या दिया गया है दोस्तों, छठवीं अनुसूची में चार राज्यों के बारे में दिया गया है कि कौन कौन से दोस्तों, असम दोस्तों, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय के बारे में दोस्तों, इनके क्षेत्रों के बारे में। और दोस्तों सातवीं अनुसूची में तीन सूची हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59 है दोस्तों, यदि कोई नया राज्य बनना चाहता है तो संविधान के निम्नलिखित अनुसूचियों में से किसमें किसमें संशोधन के द्वारा दोस्तों बन सकता है? तो दोस्तों इसका होगा फर्स्ट सही आंसर, अर्थात अनुसूची प्रथम में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में दिया गया है कि यदि किसी राज्य को बाइफर्केट होना है तो दोस्तों किस अनुसूची के द्वारा किया जाएगा, एक के द्वारा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठवां है, संविधान की नौवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई? दोस्तों जो संविधान की नौवीं अनुसूची है वह किस संविधान के संशोधन के द्वारा जोड़ी गई थी? तो दोस्तों इसका आंसर ए सही होगा, अर्थात पहली अनुसूची के द्वारा। और कब दोस्तों? तो यह उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई थी। आगे बढ़ते हैं next question, question number next है दोस्तों, यह लास्ट क्वेश्चन है, which of the following can be amended by special majority. दोस्तों विशेष विशेष अधिकार के द्वारा दोस्तों किसमें अमेंडमेंट किया जा सकता है? तो दोस्तों डायरेक्ट प्रिंसिपल ऑफ स्टेट, अर्थात जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उसके द्वारा उसको यदि उसमें हमें सुधार करना है, उसमें संशोधन करना है तो उसमें विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है दोस्तों। और विशेष बहुमत की आवश्यकता किसमें होती है? और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की बात करें तो इसको कितने आर्टिकल नंबर छत्तीस से इक्यावन में रखा गया है। और दोस्तों इसमें यदि हम भाग की बात करें तो किस भाग में है? तो भाग नंबर दोस्तों चार में है। और दोस्तों यदि हम कोई राज्य राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के लिए यदि लागू करने में असमर्थ है तो दोस्तों हम इसके लिए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जा सकते हैं, न्यायिक समीक्षा इसमें नहीं मिलती है। तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो। यह वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बताइए। यदि दोस्तों इसमें आप हमारे वीडियो के लिए कोई भी सजेशन, कोई भी दोस्तों बात है तो आप इसमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और यदि इम्प्रूवमेंट के लिए कोई आप सजेशन दे सकते हैं तो आप बिल्कुल दोस्तों वेलकम है, आप इम्प्रूवमेंट के लिए सजेशन भी दे सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए दोस्तों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.